हेलो दोस्तो पेड़ीस दुखाई होगी ना आप सब लोगों ने पता है कैसे बनती है चलो दिखाता हूँ आज नमस्कार दोस्तो मेरे नाम है अंशल शर्मा और आप देख रहे हैं आंश फ्लॉक्स तो दोस्तो आज है संडे मॉर्णिंग सुबद च्छे बच के 30 मिनट और मेरे साथ है विन है मेरा दोस्त हेलो फ्रेंड्स सुबर सुबर हम लोगों ने सोचा था साइक्लिंग करते हैं आज बड़ साइक्लिंग करते हैं मूड बनके आज पेटीज काते हैं अब भाई को मैं लेके आया हूँ उस शौप पे जहां से शौप किया उस बेकरी पे तो इस तरीके से इन्होंने आटा तयार किया हुआ है और अब इसको प्लेइन करके ऐसी शेप देदेंगे और फिर सारे पीस काटके इसके उपर यह लगाएंगे अब इस तरीके से पेटी इसके यह क्टिंग् कर रहे हैं साटे की जो आटा अपने लगाया था इसमें क्या मिलाते हो क्या क्या मिलाते हो इसमें बुठा है नमक पानी रिफाइन तो कोई एक पिटी इस गिर गे तुमारी अच्छा कटिंग है दो कि और इसमें अभी स्टफ लगाओगे बीच में पिट्थी इस तरीके से हाटा मलके पहले उसको सारा इकसार गर लेते हैं लोग और उसके बाद इसके ऊपर लगाते हैं आलो की पिठ्थी पनीर की पिठ्थी और जो भी पेट्थी होगी उसके लिए उसके अच्छा तो यह उगी आलो की पिठ्थी तयार और अब यह इस तरीके से देखे क्यासे लग रहे हैं इस तरीके से यह पिठ्फ्टे लगा कर और इसके बाद किया होता है इसके बाद उनको फोल्ड कर दिया जाता है ऐसे पिए पिए ल क्या लगा रहे हूँ here oil तोद्ध दूद्ध भी उज़ता है इसमें इसे क्या होता है यह चुपक चुपकी रहती है अच्छा पॉलिश हो जाती है अभी यह पेटिस के उपर वाली फोल्ड करने के बाद उपर वाली साइट पर लगा रहे हैं दूद्ध थाकि उस पर जो है वह शाइनिंग से आ जाए और ठीक से सिख जाए वह फोल्ड करने के बाद इनको प्रेस के उपर लगा के यह पूरी रैक है प्रेक उपर लगा के पूरी रैक वह सामने वह चिम्नी है यह एलेक्ट्रॉनिक चिम्नी है इसके अंदर रख दिया जाएगा और फिर यह गर्मा-गर्म पेटिस बनके तयार करोके हमें मिल जाएगी तो यह देखो दोस्तों गर्मा-गर्म पेटिस बनकर हो गई है तयार गर्म-गर्म पेटिस कैचिया हूँ कर दोस्तों कैसा लगा आपको मेरा यह वीडियो पेटिस के उपर एक चोड़ा सा वीडियो प्लीज मुझे कमेंट सेक्शन में ज़रूर बताइए अगर पसंद आया हो तो लाइक कीजिए और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्स्राइब नहीं किया है तो प्लीज सब्स्राइब कीजिए चलिए मिलते हैं फिर एक और नई वीडियो में तब तक के लिए बाई बाई